अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. मैं हूं hatafnazim और मेरे चैनल पे मिलती हैं आपको बहुत सारी प्रोफेशनल क्लासेस। लेकिन आज की वीडियो कुछ डिफरेंट है। आप लोग मुझे कहते थे कि मैं आपको अपना makeup दिखाऊं, तो आज मैं आप लोगों को विज़िट करवाऊंगी अपना makeupbag और आपको मैं दिखाऊंगी कि मेरे makeupbag में क्या-क्या चीज़ें मौजूद होती हैं। मेरे bag के अंदर भी एक bag है, तो ये bag मैंने दुबई से लिया था और वो दूसरा वाला जो आपको नज़र आ रहा है ये भी दुबई से लिया था। तो जी इसके जो दोनों जो हैं ये बहुत हैंडी हैं और बहुत ज़्यादा स्पेस है इनमें और ट्रैवलिंग के लिए ये बहुत गुड है। बस जब जाना होता है कहीं तो इनको पकड़ती हूँ, अपने bag में डालती हूँ और चले जाते हैं, तो मुझे कुछ और रखने की ज़रूरत नहीं रहती। अच्छा, जितना कुछ आपको इसमें से नज़र आएगा ना निकलेगा, इतना कुछ मैं यूज़ करती नहीं हूँ, लेकिन मुझे कलेक्ट करने का बहुत शौक़ है। और मेरा ये मानना है कि आप लोगों को चीज़ आप बेशक कम लें लेकिन अच्छी लें। मैं अपनी स्टूडेंट्स को भी यही कहती हूँ कि अगर आपने चीज़ अपने लिए कोई परचेज़ करनी है तो एक दफ़ा ही अच्छी चीज़ लें, ताकि एक तो रिज़ल्ट्स भी बहुत अच्छे रहते हैं, एक्सपायर बहुत देर से होती है। और अगर आप कोई सस्ती और कम बजट की चीज़ ख़रीदते हैं तो अच्छी वो भी होती हैं, वो कंपनीज़ भी अच्छा काम कर रही हैं, वो भी मार्केट में चीज़ें चल रही हैं, लेकिन उनका मसला ये होता है कि उसको हैंडल करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन जब आप बहुत अच्छे प्रोफेशनल हो जाते हैं तो उन चीज़ों को हैंडल करना भी बहुत ईजी हो जाता है। ये जी छोटू मोटू सा मेरा मस्कारा है। अब मैंने अभी अपना छोटा पाउच खोला है जिसमें मैंने अपनी लिपस्टिक्स रखी हुई हैं। ये दो तीन जो है निक्स की हैं। ये जो मैं अभी आपको दिखा रही हूँ ये रेवलॉन का टिंट है। और बस लिपस्टिक्स की कलेक्शन मुझे आपको ना मेरी लिपस्टिक्स में ना न्यूड कलर जो है वो ज़्यादा नज़र आएंगे, पीची पिंक कलर ज़्यादा नज़र आएंगे। मुझे पीची पिंक कलर जो है वो बहुत पसंद है। निक्स की ये जो आपको मैं लिपस्टिक दिखा रही हूँ ये भी बहुत ज़बरदस्त है और शेड आपके सामने ही है, जो आउटर साइड पे है वही इनर साइड पे शेड है इसका। सिक्स जो हैं वो मेरे पास निक्स की हैं, फ्लोरमार की है, नोट की है और बहुत सारी और कंपनीज़ भी हैं जैसे रेवलॉन है। तो अच्छी लिपस्टिक्स ही रखनी चाहिए, यूज़ करनी चाहिए ताकि आपके होंठ जो हैं वो ख़राब ना हो और काले ना हो। तो ये थी जी मेरी लिपस्टिक की कलेक्शन। ये नोट की एक लिपस्टिक है और इन ग्लॉट की भी है जी मेरे पास। और जी ये टिंट है जो मैं आपको अभी दिखा रही हूँ, इसको मैं यूज़ करके दिखा देती हूँ। टिंट मुझे बहुत पसंद है। टिंट मैं आपको बनाना सिखाऊंगी और ऐसे मज़े का टिंट आपको सिखाऊंगी कि आप यूज़ करेंगे तो सब पूछेंगे कौन सी कंपनी का टिंट आपने यूज़ किया है। तो जी ये देखें, इसका कुछ टेक्सचर ऐसा है। टिंट मुझे ना चीक्स पे बहुत अच्छा लगता है, लिप्स पे भी अच्छा रहता है, लेकिन अगर आप इसको चीक्स पे यूज़ करें तो बहुत ज़बरदस्त रहता है। मेरे पास एक रेवलॉन का भी टिंट है, वो भी आप देख लें, आ, उसका भी रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। रेवलॉन वाला ज़रा ज़्यादा अच्छा है, तो इसका कलर भी मुझे बहुत पसंद है टिंट का।
इसका कोई नंबर नहीं है, बस ये देखें चीक्स ब्लशिंग टिंट नेम है इसका। और जी ये देखें कितना खूबसूरत इन्होंने इसमें ब्रश बनाया हुआ है। बस ऐसे आपने, जैसे मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ ना, ऐसे ही आपने चीक पे एक ड्रॉप लगाना है और लगा के आपने इसको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना है, तो नेचुरल सी एक लुक आती है आपके चीक्स पे। तो आप इसको ब्लश ऑन की जगह भी यूज़ कर सकते हैं और अगर आपने बेस नहीं बनाई हुई और आपको नेचुरल लुक चाहिए तो भी आप टिंट यूज़ कर सकते हैं। तो जी छोटा bag मैंने आपको दिखा दिया जिसमें लिपस्टिक्स, मस्कारा थे और जी मेरे टिंट थे। अब ये बड़ा bag है, बड़े bag में ही मेरा छोटा bag होता है, तो इसमें आपको नज़र आएंगे ब्लश ऑन, हाईलाइटर, एक दो लिपस्टिक भी आ गई हैं। ये सेफोरा का जी आ, मेरा सीरम है जो मैंने आपको कल इसका रिव्यू दिया था। कराजा का मेरे पास ब्लश ऑन है और टार्ट की जी बेस है और ये जी मेरी लैश गम है। लैशेज़ भी आपको मेरे bag में नज़र आई हैं। यानी तमाम makeup जो एक बेसिक नीड होती है, जब मैं ये bag उठा के लेके जाती हूँ मुझे कोई टेंशन नहीं होती कि मेरी कोई भी चीज़ एक रह गई है, सब कुछ मेरे bag में से निकलता है। और जी फेस पाउडर आपको ये इस वक्त लॉरियल का नज़र आ रहा है। ब्रशेज़ आप देखें, मैजिक ब्रश सबसे पहले निकला है और ये मैंने आपके सामने अपना bag खाली कर दिया और bag में देखें कितनी स्पेस है और देखने में ये छोटू मोटू सा है। तो ये bag आपको इधर भी बस आपका ना, मैं आप लोगों को एक बात क्लियर करूं, चीज़ जो है वो कुछ भी नहीं होती, ब्रांड कुछ भी नहीं होता, आपकी जो चॉइस है ना वो सबसे ज़्यादा मैटर करती है। तो चॉइस अगर अच्छी होगी तो आप किसी नॉर्मल शॉप से भी बहुत अच्छी कलेक्शन ले सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप bag ब्रांड का लें। ये bag जो है मार्केट में इजीली अवेलेबल है, आप कोई भी bag ले लें, लेकिन आपके पास एक स्टाइल होना चाहिए आपका और आपकी चीज़ें जो है वो प्रॉपर bag में होनी चाहिए ताकि आपको मसला ना हो। और अगर आपने ड्रेसिंग का ड्रॉ मेंटेन किया हुआ है तो फिर आपकी चीज़ें ऐसे मेंटेन रखी होनी चाहिए कि अगर आप आपको अचानक भी कहीं जाना पड़े तो आप जल्दी जल्दी से makeup कर लें। तो जी अगर आप कहेंगे तो अपने लिपस्टिक के शेड्स मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको नंबर्स के साथ बता दूंगी, अगर आपको मेरी लिपस्टिक के शेड्स पसंद आए हैं तो। जी ये बेसिस, ब्रशेज़ सब कुछ आपके सामने है, आ, सब कुछ था मेरे bag में। हाइलाइटर मेरे पास रेवोल्यूशन का है और अगर आप चाहें तो किसी नॉर्मल से हाइलाइटर से भी अपना बहुत अच्छा रिजल्ट ले सकते हैं। बस मेरे bag में एक चीज़ की कमी है, वो makeup रिमूविंग वाइप्स, और वो ख़त्म हुए हुए हैं और क्लिनजर भी इसमें इसलिए नहीं होता, मैं वाइप्स यूज़ कर लेती हूँ। आजकल शादियाँ अटेंड कर रही हूँ जिसकी वजह से वो ख़त्म हुए हुए हैं तो वो नहीं आपको दिखाए और ये वीडियो इजीली बन जानी थी इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई। और आप लोग बार बार डिमांड कर रहे थे कि अपना makeup दिखाएं, अपनी वैनिटी दिखाएं, तो जी मेरा पर्सनल makeup मैंने आप लोगों के साथ आज शेयर कर दिया है। और अगर कहेंगे तो इनकी डिटेल्स, इनके नंबर सब कुछ आपको दूंगी, बस थोड़ी सी फुर्सत मिल जाने दें, फिर देखें होता है क्या। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे bag की सैर अच्छी लगी होगी। आप लोगों ने देखा कि मेरे makeupbag में क्या होता है। और आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट करनी है कि मेरे न्यू चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक किया करें वीडियो को। और जी अगर आपने ये वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अल्लाह हाफिज़।